नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इन डेप्थ में analysis करेंगे गोजो जल्मी वर्सेस स्विकी यूनाइटेड के बीच, जो होगा मल्टा T10 2023 का आज का दिन का तीसरा मैच। दोस्तों ये जो मैच होगा ना, ये मैच क्या है, इंपॉर्टेंट मैच है। क्यों पता है आपको? GZZ टूर्नामेंट में ना चार खेला है और अपना चारों मैच विन किया। SWU ने छः मैच खेला है और अपना छः मैच विन किया। तो दोनों टीम लीग में टॉप थ्री टीम में आते हैं दोस्तों। इनको छोड़ के अगर SOC पकड़ोगे जिन्होंने पांच खेलते हुए पांचों मैच विन किया, तो ये तीनों टीम ने अब तक हारा ही नहीं है। तो उनमें से ये दो टीम खेलेंगे तो डेफिनेटली दोनों टीम ना अपना बेस्ट जो इलेवन रहेगा ना, जो सबसे स्ट्रॉन्ग इलेवन, जो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है जिनको आप पसंद करते हो लेना, वो out of maybe last match में वो परफॉर्म नहीं किया या फिर उनको बॉलिंग नहीं मिला या फिर उनको बैटिंग नहीं मिला, बट वो इस मैच में इंपैक्ट डालते हुए दिखेंगे। तो ये मैच बहुत अच्छा जाने वाला है आपके लिए। काइंडली वीडियो अच्छा से देखना ताकि आप एक बेटर टीम खुद क्रिएट करो। स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों का अपडेट्स डेमो टीम मैं इस वीडियो में दे दूंगा, बट मैं जो फाइनल अपडेट होता है मैं पर्सनली जब खेलता हूँ डेमो टीम आपके साथ प्रोवाइड करता हूँ। एंड एक चीज़ मेरा वेरी क्लियर है, टू बी ऑनेस्ट, ऑनेस्टी के साथ दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, जिस दिन मैंने आपको डेमो टीम प्रोवाइड किया, सोचो मैंने उस दिन हंड्रेड परसेंट मैच खेला। ऐसा नहीं आपको मैं खेलने को बोलता हूँ और मैं खुद अपना पैसा बचाता हूँ या फिर मुझे रिस्क लगता है तो आपसे खेलने को बोलता हूँ, ऐसा नहीं होता है। जब मैंने खुद मैच नहीं खेला या फिर मुझे लगा यार इस मैच में मेरा लॉस हो सकता है, तो कैसे मैं आपको गाइस बताऊं कि यार आप इन्वेस्ट करो मेरी टीम से, ठीक है। तो ये एक रिस्क फैक्टर होता है, रिस्क फैक्टर नहीं, ये मेरे हिसाब से मेरा ऑनेस्टी फैक्टर है। रेस्ट बहुत बंदे सोचते हैं यार इसने टीम नहीं दिया, स्किप किया, ऐसा नहीं होता है। मैं देखो यार टीम तो कोई भी दे देगा, सच बताऊं तो दोस्तों आपको अगर फैंटेसी का, आपको चलो आपको शायद नॉलेज होगा, जिसको फैंटेसी का नॉलेज नहीं होगा आफ्टर टॉस लाइनअप्स के बाद पॉइंट देख के टीम कोई भी दे देगा, बट उसके पीछे जो लॉजिक है और उसके पीछे जो गट्स लगता है इन्वेस्ट करने का, वो बहुत कम बंदे के पास है। अगर वो बंदा आपको मिल गया, I think आपका फैंटेसी लाइफ लॉन्गर होगा। मे बी एक मैच हारोगे, मे बी सौ मैच हारोगे, बट थाउजेंड मैचेस आप विन भी कर पाओगे और बड़ा विन होगा। तो चलो चलते हैं हम लोग analysis में। होप आपको मैं समझा पाया। कोई भी और अपडेट जैसे कि बताया मैं आपको, बेस्ट होगा तो मैं आपको ज़रूर से टेलीग्राम पे प्रोवाइड करूंगा। फिलहाल मैंने मल्टा T10 कवर करना है, हमारे हमसे कवर करना है अरेबियन T20 और मॉर्निंग में जो वुमेंस वाला चल रहा है बड़ौदा वुमेंस, ये तीन सीरीज़ का आपको वीडियो कवरेजेस मिलेंगे जहाँ पे हम लोग का पर डे पाँच मैच के करीब बनता है। इनको छोड़ दोगे उसके बाद भी अगर जान बचा रहता है तो कुछ हम लोग डोमेस्टिक मैचेस या फिर इंटरनेशनल मैचेस खेलते हैं या फिर एक्सप्रेस ट्वेंटी टू और कुबेरा के पिक्स प्रोवाइड करते हैं टेलीग्राम पे, तो जुड़ सकते हो। Telegram description and comment section में लिंक है, लिंक में प्रेस करके ज्वाइन होना है आपको टेलीग्राम।
बेस्ट होगा। डिस्क्रिप्शन वाला लिंक में जाओ, प्रेस करो और रिडायरेक्ट हो जाओ। तो आता हूँ analysis सेक्शन में। साढ़े पाँच बजे ये मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम, नब्बे रन के आसपास एवरेज स्कोर है। पार्टली क्लाउडी है बट फिलहाल बारिश शायद होगा नहीं। अट्ठाईस मैचेस हो चुके हैं, ग्यारह बैट फर्स्ट, तेरह चेजिंग ने विन किया, चार मैच टाई नहीं रहा था, वो वेट आउटफील्ड के कारण अबंडेंट थे। एस डब्ल्यू से देखोगे तो इमरान अमीर, देखो यार परफॉर्मेंस नहीं है बंदे का, बट बंदा का पाँच रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। ड्रॉप करने से पहले दस बार सोचो, मेरे हिसाब से लेके रखना बेटर होगा। कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाओ। ये जो ओपनर दिख रहा है ना आपको, अटार अबी रबी हरिकृष्णन, ये कोई नहीं आएगा इस मैच में। इस मैच में हम कौन ओपन करते हुए दिखेगा पता है? विवोर यादव, हंड्रेड परसेंट वीवोर आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, मोस्ट प्रोबेबली इमरान अमीर के साथ। दोनों मस्ट पिक है। वीवोर मेरी टीम का कैप्टन है। शायद आपका ओपोनेंट ऐसा सोचे कि इस मैच में इनको कैप्टन नहीं बनाऊंगा क्योंकि लास्ट मैच में इसने नीचे खेला था, इस मैच में खेलेगा टॉप ऑर्डर में, देखना। ऐसा मेरा लगता है, ऐसा मेरा लगता है नहीं है, होना तो चाहिए, नाइन्टी नाइन परसेंट चांस है, क्योंकि देखो यार टॉप थ्री में खेलना ही है इसको, अदरवाइज टीम ज़्यादा रन बना नहीं पाएगा तो ओपोनेंट विन कर लेगा। ओपोनेंट टीम उतना वीक नहीं है, दोनों बराबर का टीम है। इसके बाद इन दोनों के बाद मेरे हिसाब से इस टीम से बिलाल कादिर एक प्लेयर होते हैं जो कंसिस्टेंटली बॉलिंग से विकेट निकाल रहा है, स्पेशली बंदा डेथ में आ सकता है, मिडल ओवर में भी डालता है, तो ये तीन प्लेयर मस्ट है। फोर्थ पिक मोहम्मद अजमल बहुत बुरा पिक नहीं है, इनका मैं पांच रिकॉर्ड एक बार दिखाऊंगा। प्लेयर अच्छा है, बैक कर सकते हो हम लोग, हिटिंग बॉलिंग दोनों करा लेता है। फिफ्थ मेरे हिसाब से अगर देखोगे तो उतना खास मुझे लगी नहीं। उमर उल्ला एक चीज़ क्या है कि अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ उल्ला को ले सकते हो। अब मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये बंदा डेथ में भी आता है, पावर प्ले में भी आता है और दो ओवर कंसिस्टेंटली चार मैच में खेला है तो कंप्लीट किया है। तो आपको ना, मैं हमेशा क्या चाहता हूँ, मैं एक दो ओवर वाले बॉलर जो जो विकेट टेकर है उनको मैं सबसे पहले अपनी टीम में चाहता हूँ, क्योंकि बहुत बंदे ऐसे होते हैं कि परसेंटेज सिलेक्शन खेल जाते हैं या फिर ये लास्ट मैच का परफॉर्मेंस के हिसाब से चले जाते हैं। उनके एक ओवर में अगर दो विकेट निकाल गया, ऐसा नहीं होगा कि एक ओवर में कोई बंदा दो विकेट निकाल भी गया, हाँ निकाल सकता है, क्यों नहीं निकाल सकता है, छः विकेट भी निकाल सकता है, बट उसके चांसेस कम होते हैं। अगर दो ओवर डाला और वो विकेट टेकर हुआ तो उनके चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ऐसा मैं मानता हूँ दोस्तों। वकार अफरीदी खेलता है तो बाई डिफॉल्ट पिक है, आग बंद करो और अपनी टीम में रखो, इवन कैप बीसी भी बना सकते हो, बहुत ही अच्छे प्लेयर है दोस्तों, टी टेन का एक्सपीरियंस प्लेयर है, ठीक है। अगला जो ओपनिंग बॉलिंग कौन कराएगा इस टीम से, उमर कराएगा, विवोर कराएगा, अजमल कराएगा। डेथ में कौन कराएगा, विवोर, बिलाल और उमर कराएगा। I think विवोर इस मैच में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे आपको। ये पाँच के रिकॉर्ड है, रिव्यू कर सकते हो। मैंने अजमल का आपको दिखाना है। इमरान आमिर का एक बार देख लेते हैं, सोलह मैच में चौबीस ओवर में बारह विकेट, बाईस के एवरेज से two sixty three run, compare to other player बहुत अच्छा है दोस्तों। बिलाल कादिर का देखना, अब चौबीस मैच में बारह था, इस सीजन में कितना अच्छा खेला है बंदे ने। तो परफॉर्मेंसेस अप्स एंड डाउन्स होंगे, ठीक है। वकर अफरीदी का देखो, नौ मैच में दो सौ चौबीस रन, पच्चीस का एवरेज है, अठारह ओवर में छः विकेट, बाई डिफॉल्ट पिक है, ओवर भी कंप्लीट कराएगा। मुझे अजमल दिखाना है, तेरह मैच में देखो बाईस ओवर है, बहुत अच्छा ओवर रेट है, आठ विकेट भी है और हिटिंग से चौंसठ रन भी है।
अगर देखोगे जी जेड जेड से ना महबूब अली इंपॉर्टेंट तो डेफिनेटली है, दो ओवर डाल रहा है ओपनिंग कर रहा है। ये पता है 140 वाला जो इनिंग्स आया था ना मोस्ट प्रोबेबली मैंने कवर भी किया था वो वाला मैच मैंने आपको बोला था कि यार इसको कैप्टन वाइस कैप्टन ठोकना है आपको हंड्रेड परसेंट से हंड्रेड परसेंट ठोकना है इस मैच में, उसने कमाल किया था। ये बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकता है, वेरी गुड पिक एस कैबी से। मुझे नहीं लगता इस मैच में 140 बनाएंगे, बट हाँ हिटिंग करा लेता है। इसके बाद ना इनका बैटिंग, इन इस टीम का वीकनेस क्या है पता है, इनका बैटिंग यूनिट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, इनका बॉलिंग बहुत ज़बरदस्त है। बिलाल खान है इनके पास, महबूब अली है। बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो एडवांटेज में रहेगा, अगर बैटिंग फर्स्ट हुआ तो एडवांटेज नहीं, डिसएडवांटेज हो जाएगा। बिलाल खान है इसके पास, महबूब अली है, दो प्लेयर हो गया, फैजुल रहमान हो गया, स्पेशली वेल देखो ना बॉल फर्स्ट, ये जो बॉलिंग यूनिट है ना बहुत तगड़ा है दोस्तों। सवाब अफरीदी, ये तीन प्लेयर चार प्लेयर ना, एक सवाब, दूसरा फजील, तीसरा बिलाल और दोस्तों चौथा हो गया महबूब। बहुत अच्छा फॉर्म में, अच्छा विकेट टेकिंग ऑप्शन है और इवन अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो मार्क्स यूज़ कर सकते हो, कभी कभार दो तीन विकेट निकाल जाता है, इंपॉर्टेंट बात है, जब जब खेला है बॉलिंग करा है। शकीर अफरीदी भी ठीक ठाक पिक है, बट शकीर अफरीदी हर मैच में विकेट लेस है, तो मैं क्या करूँगा डेविड मार्क्स के साथ चला जाऊँगा इस मैच में। थोड़ा सा रिस्क होगा, बॉलिंग फर्स्ट लेना है तो ले सकते हैं हम लोग। अपनी बॉलिंग बिलाल, महबूब, सवाब, डेथ में कौन कराएगा, फैजुल रहमान कराएगा, शकीर कराएगा, डेविड मार्क्स कराएगा दोस्तों। ये इनके पास के रिकॉर्ड है। जीशान खान अगर खेलता है तो बाय डिफॉल्ट पिक, इकतीस मैच इकतीस का एवरेज छः सौ बारह। हाँ एक चीज़ यहाँ पे मुझे बताना था, जीशान खान लास्ट दोनों मैच में अच्छे और डो नॉट बॉल, तो इनका ना मुझे दिख रहा है कि इस मैच में ओपन आते हुए महबूब अली के साथ, तो 99% चांस है ओपन ड्रॉप करके आएगा, क्योंकि ये ट्रैक में रन बनता है। जीशान खान मल्टा इंटरनेशनल है, शानदार पिक है दोस्तों, बैक करना है इनको, बैक करना है दोस्तों जीशान खान को, ट्राई कर सकते हो। रिस्क होगा, रिस्क है तो रिस्क है, थोड़ा सा तो रिस्क लेना पड़ेगा, अदरवाइज टीम सेम बनेगा, डिफॉल्ट बनेगा, तो क्या मतलब खेलना है यार, फैंटेसी है, थोड़ा रिस्क तो लो। बिलाल महबूब सवाब है पावर प्ले में, डेथ में फाजिल रहमान, शकीर, डेविड मर्क्स करते हुए दिखेगा। पास्ट रिकॉर्ड जैसे कि मैंने बताया, बिलाल खान इंपॉर्टेंट है, जीशान खान इंपॉर्टेंट है दोस्तों। फाजिल रहमान ग्यारह मैच में अठारह ओवर लास्ट सीजन में, बट विकेट लेस ज़्यादातर मैच में, सिर्फ तीन ही विकेट। महबूब का चौदह मैच में सत्ताईस ओवर में सात विकेट और दोस्तों one ninety two run important player रहेगा। तो चलो चलते हैं हम लोग हमारे Dream11 टीम में। फिलहाल दोस्तों मैंने ये टीम क्रिएट किया। वाइस कैप्टन हमारे पास है महबूब अली, कैप्टन है विवोड यादव, मोहम्मद अजमल, फैजुल रहमान, वकर अफरीदी, साहब अफरीदी, बिलाल खान, बिलाल कादिर, कासिम मोहम्मद, एम अली वी सी ए और आई अमीर। फिलहाल दोस्तों मैंने ये टीम क्रिएट किया। इस मैच के रिलेटेड कोई भी और अपडेट होगा, डेमो टीम होगा, सबसे पहले और तुरंत आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ। आप टेलीग्राम पे तो जुड़ जाना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। थैंक यू, मिलते हैं मैच टाइम पे।